Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. मेरा नाम है मोनिका और आज हम करेंगे class 9 का जो लोकतांत्रिक राजनीति का जो दूसरा पार्ट है संविधान निर्माण, उसके कुछ MCQs। So these are the very important MCQs। चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न, भारतीय संविधान सभा के गठन के समय प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? मतलब कि जब संविधान का प्रारूप बन रहा था कि संविधान को कैसे बनाना है, तो उसके जो अध्यक्ष थे वो कौन थे? तो उसका करेक्ट आंसर है डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। ठीक है, इसमें एक्सप्लेनेशन दी है, मैं आपके सामने वो पढ़ रही हूँ। भारतीय संविधान समिति के गठन के समय प्रारूप समिति के अध्यक्ष डॉक्टर भीमराव अंबेडकर थे, जिनको हम बी आर अंबेडकर भी कहते हैं। उन्हें भारतीय संविधान के जनक के रूप में भी जाना जाता है। जनक मतलब होता है पिता, father. He is known as the father of the indian constitution. Okay, तो आपसे अगर ये एक क्वेश्चन भी पूछा जाए कि भारतीय संविधान के जनक कौन है, तो भी आपका आंसर यही होगा, Bhim, doctor Bhimrao Ambedkar. Next question, भारतीय संविधान लिखने वाली सभा में कितने सदस्य हैं? तो एक पूरी एक सभा बनी थी बेटा, एक ग्रुप बना था जिन्होंने संविधान को लिखा था, और क्योंकि ये कोई आसान काम नहीं था इसलिए उसमें बहुत सारे सदस्य थे। तो कितने सदस्य थे? 299। ठीक है, और संविधान सभा में हर एक वर्ग को प्रतिनिधित्व मिला था, तो हर एक तबके से लोग आए थे। ऐसा नहीं है कि सारे ही जो लोग हैं वो एक ग्रुप के हों या समाज के किसी एक ग्रुप से हों, ऐसा कुछ नहीं था। ठीक है, तो यहाँ पे कितने कुल सदस्य थे संविधान सभा में? 299, 299। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान कब बनकर तैयार हुआ था? तो डेट बतानी है आपको, 26 नवंबर, नवंबर 1949 को। ठीक है, भारत का जो संविधान है तो संविधान सभा के 2 वर्ष 11 महीने 18 दिन के अथक प्रयास से 26 नवंबर 1949 को बनकर तैयार हुआ। So if you remember this कि कल, अ, 26 नवंबर ही है और, uh, मतलब हमारा constitution डे है। Okay, so you can remember now. और 26 नवंबर जो है उस दिन को हमारा संविधान बनकर तैयार हुआ था। और 1949 में एक और डेट यहाँ पे दी हुई है, 26 जनवरी 1950। ओके, इस डेट की क्या अहमियत है अगर ये आप जानते हैं तो नीचे कमेंट्स में ज़रूर लिखिएगा। Okay, so the correct answer is भारतीय संविधान 26 नवंबर 1949 को बनकर तैयार हुआ। एक क्वेश्चन और इसमें से बनता है, भारतीय संविधान को बनने में कितना वक्त लगा था? तो यहाँ पे जो फर्स्ट सेंटेंस में आपके लिखा है टाइम पीरियड, 2 वर्ष 11 महीने और 18 दिन। ठीक है, ये भी याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, संविधान निर्माण में कितना समय लगा था? अभी अभी हमने पढ़ा, राइट, 2 वर्ष 11 महीने और 18 दिन, राइट। नेक्स्ट, नेल्सन मंडेला कहाँ के जन नेता थे? तो जो नेल्सन मंडेला का नाम अगर आपने सुना है तो आप जानते होंगे कि वो दक्षिण अफ्रीका के जो थे वो जन नेता थे और इन्होंने अफ्रीकन नेशनल कांग्रेस नाम की एक राजनीतिक दल जो है, पॉलिटिकल पार्टी है, वो भी बनाई थी। ठीक है, दक्षिण अफ्रीका गणतंत्र कब घोषित हुआ? तो दक्षिण अफ्रीका जो है वो गणतंत्र कब बना था? डेट है उसकी 26 अप्रैल उन्नीस सौ चौरानवे। तो 1994 में दक्षिण अफ्रीका गणतंत्र बना था और आप देख रहे हैं कि कितने सालों बाद उनको कितनी ज़्यादा मशक्क़त करनी पड़ी थी अपनी स्वतंत्रता के लिए, और वो भी ब्रिटिश साम्राज्य के अधीन थे उस समय में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, इनमें से कौन अंतरिम सरकार में गृह मंत्री थे? अंतरिम सरकार क्या होती है कि जब तक एक सरकार जो आ, लोगों के द्वारा, अगर लोकतांत्रिक सरकार है तो लोगों के द्वारा चुनी जाए, उससे पहले, इलेक्शन से पहले जब हम एक सरकार बनाते हैं उस बीच, ठीक है, जब तक कि हमें काम करना है, जब तक वो वोटिंग नहीं हो जाती, जब तक वो इलेक्शंस नहीं हो जाते, तो उस बीच के समय के लिए हमें एक सरकार बनानी होती है, तो उसको हम बोलते हैं अंतरिम सरकार। ठीक है, उस समय के लिए, तब तक। ठीक है, तो इस समय में जब हमारी अंतरिम सरकार बनी थी भारत की, तब गृह मंत्री कौन थे वो बताना है आपको, सरदार वल्लभ भाई पटेल, एस वी पटेल। ठीक है, और इनका बहुत बड़ा योगदान है भारत, जो स्वतंत्र भारत जब हो गया था उसको सारे जो हमारे यहाँ की जो प्रिंसली स्टेट्स थी सारी, उनको एक साथ जोड़ना और एक आ, क्या नाम है, संयुक्त भारत का निर्माण करने में इनका बहुत बड़ा हाथ है। द नेक्स्ट question is, निम्नलिखित शब्दों में से कौन सही नहीं है? तो हमें जो ये यहाँ पे इन्होंने सामने लिखा है हर नाम के साथ, हमें बताना है कि कौन सा जोड़ा जो है वो सही नहीं है। सो ए ऑप्शन राजेंद्र प्रसाद चंपारण सत्याग्रह में भाग लिया, सरोजनी नायडू कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष, एच सी मुखर्जी संविधान सभा के उपाध्यक्ष, या टी टी कृष्णा स्वामी आज़ादी के बाद वित्त मंत्री। तो इनमें जो सारे ऑप्शंस हैं उनमें से जो बी ऑप्शन है बेटा वो सही नहीं है, क्योंकि सरोजिनी नायडू कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष नहीं थी, वह कांग्रेस की जो पहली भारतीय महिला अध्यक्ष थी। जैसे कि यहाँ पे एक्सप्लेनेशन में भी लिखा है कि कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष जो थी वो एनी बेसेंट थी। ठीक है, और एनी बेसेंट के बाद 1925 में कांग्रेस की अध्यक्ष बनी थी Sarojini Naidu. Okay, next question, भारतीय संविधान का कौन सा भाग संविधान की आत्मा कहा जाता है? ठीक है, the soul of the Indian constitution इसको बोलते हैं। तो ना तो वो हमारे मूल कर्तव्य हैं, ना ही स्वतंत्रता का अधिकार या उद्देश्य का है। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी, संवैधानिक उपचारों का अधिकार। इसका मतलब क्या होता है कि जब हमारे जो सिटीजन्स हैं, जो जो यहाँ के रहने वाले जो नागरिक हैं, उनके अगर मौलिक अधिकार जो हैं वो छीन लिए जाते हैं, तो सीधा हम जाके जो हमारे न्यायालय हैं, सर्वोच्च न्यायालय और उच्च न्यायालय, वहाँ पे जाके कंप्लेंट कर सकते हैं। ठीक है, और ये अधिकार जो है हमारे मौलिक अधिकार सरकार भी हमसे नहीं छीन सकती, इसीलिए इन संवैधानिक उपचारों के अधिकार को heart and soul of the constitution या संविधान की <clears throat> आत्मा कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के संविधान निर्माताओं के विचार निम्न में से इसमें क्या दिखाई पड़ता है? तो आ, किसमें दिखाई पड़ता है? कि तो जो हमारे विचार हैं कि हमारा संविधान किस आधार पे बने, वो कहाँ लिखे होते हैं? उद्देशिका में, संविधान संशोधन में, संविधान उपचारों के अधिकार में या मूल अधिकार में? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए, उद्देशिका में। ठीक है, उद्देशिका जो है हमारे जो संविधान का पहला पृष्ठ है, जिसके ऊपर हमारे संविधान के जो सारे हमारे विचार हैं, जो किस आधार पे हमने अपने संविधान को बनाया है, वो लिखा रहता है उसमें। ठीक है, नेक्स्ट, भारत में loktantra का कौन सा स्वरूप प्रचलन में है? अप्रत्यक्ष loktantra है, प्रत्यक्ष loktantra है, उपरोक्त दोनों का मिश्रण है या दोनों में से कोई नहीं है? तो इसमें आंसर आता है बेटा अप्रत्यक्ष loktantra. इसमें लोग अपने प्रतिनिधियों को चुनते हैं जो कि हमारे लिए, देश के लिए कानून बनाते हैं। ठीक है, भारतीय संविधान की उद्देशिका में कितने प्रकार की स्वतंत्रता की बात की गई है? तो दो प्रकार, चार या पाँच या दस प्रकार की। तो इसका करेक्ट आंसर इज पाँच। जैसे कि भारत के संविधान की प्रस्तावना जो है, जिसको हम उद्देशिका भी बोलते हैं, दोनों वर्ड यूज हो सकते हैं उद्देशिका के लिए, प्रस्तावना या उद्देशिका। उसमें विचारों की अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता है, अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता है, विश्वास की स्वतंत्रता है, धर्म और उपासना, ठीक है, कि हम कुछ भी मान सकते हैं, हम किसी भी चीज़ में विश्वास रख सकते हैं, किसी भी धर्म का पालन कर सकते हैं, उसकी स्वतंत्रता है हमें, और उपासना किसको भी हमने पूजना है उसकी भी हमारे को पूरी स्वतंत्रता होती है। तो इन सब स्वतंत्रताओं की उसमें बात की गई है। ठीक है, नेक्स्ट, भारत के संविधान की उद्देशिका में कितने प्रकार की न्याय की बात की गई है? तो किस किस प्रकार के न्याय हैं, कितने हैं वो? एक, दो, तीन या पाँच? तो करेक्ट आंसर है तीन। संविधान की प्रस्तावना में सामाजिक न्याय की बात की गई है, आर्थिक न्याय की बात की गई है और राजनीतिक न्याय की बात की गई है। ठीक है ना। नेक्स्ट, निम्न में से कौन भारत के संदर्भ में धर्मनिरपेक्ष शब्द का सही भाव व्यक्त करता है? नाउ धर्मनिरपेक्ष शब्द, ये शब्द आपके एग्जाम में इस पे कोई ना कोई क्वेश्चन ज़रूर आता है। पहले तो ये थ्री मार्क्स वाले क्वेश्चन में पूछा जाता था कि धर्मनिरपेक्ष, भारत एक धर्मनिरपेक्ष राष्ट्र है, सब बताइए कैसे, तीन बिंदु दीजिए। अब यहाँ पे इतने सारे बिंदु दिए हुए हैं, आपको उनमें से जो एक करेक्ट है वो बताना है। तो पहले हमको पता होना चाहिए धर्मनिरपेक्ष का अर्थ क्या होता है। ठीक है, धर्मनिरपेक्ष के अर्थ में यहाँ पे जो पॉइंट्स लिखे हैं पहले मैं वो समझा दूँ। नंबर वन, भारत में अनेक धर्म हैं, ठीक है, लेकिन ये धर्मनिरपेक्ष को नहीं अभी समझा रहा है पूरी तरह से। नेक्स्ट, भारतीयों को धार्मिक स्वतंत्रता प्राप्त है, ठीक है। धर्म अनुपालन व्यक्ति की इच्छा पर निर्भर है, निर्भर है, ठीक है। भारत में राज्य का कोई धर्म नहीं है। तो जो लास्ट पॉइंट है बेटा कि भारत में राज्य का कोई धर्म नहीं है, ये धर्मनिरपेक्ष शब्द जिसको इंग्लिश में हम सेक्युलर बोलते हैं उसका सही भाव व्यक्त करता है। ठीक है, इसका मतलब ये होता है कि हमारे देश का कोई, ठीक है, ऑफिशियल कोई अधिकारी, कोई औपचारिक हमारा कोई धर्म नहीं है। ठीक है, हमारे स्टेट का, हमारे देश का, हमारे राष्ट्र का कोई एक धर्म नहीं है। हमारे यहाँ पे अनेक धर्म है, सभी लोगों को अपनी धार्मिक स्वतंत्रता मिली हुई है, कोई भी धर्म का पालन कर सकते हैं। लेकिन जो धर्मनिरपेक्ष शब्द है उसको जो सही मायने में समझाता है जो स्टेटमेंट वो है ऑप्शन डी कि भारत का अपना कोई राज्य का धर्म नहीं है, ठीक है। और हम जो हैं सभी धर्म को हमारा जो राष्ट्र है या संविधान है एक समान देखता है, ठीक है। तो अगर आपको ये सारे ऑप्शन लिखे हुए हों और फिर उसमें लिखा हो लास्ट ऑप्शन में उपरोक्त सभी, तब आप उपरोक्त सभी कर सकते हो। लेकिन अगर आपसे बेस्ट ऑप्शन पूछा है कि कौन सा है, का सही भाव व्यक्त करता है, तो पहली चीज़ जो देखनी है आपने वो यही वाला पॉइंट होना चाहिए कि भारत में राज्य का अपना कोई धर्म नहीं है, ठीक है, हमारी कंट्री का अपना कोई धर्म नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट, प्रस्तावना में स्वतंत्रता, समानता और बंधुत्व शब्द किस देश के संविधान के लिए किए गए हैं, तो लिए गए हैं, किस देश के संविधान से हमने लिए हैं? जो हमारे विश्व में जो एक ऐसी क्रांति हुई थी, ठीक है, कहते हैं उसको सबसे पहली क्रांति थी वो विश्व की, जिससे जो पूरा जो विश्व है वो प्रभावित हुआ था, तो वो थी फ्रांस की फ्रांसीसी क्रांति जो सत्रह सौ नवासी में हुई थी। तो इसलिए हमने वो फ्रांस से ये शब्द लिए हैं जो इसके मूल शब्द थे, जो मूल नीति थी जिस पर ये जो क्रांति है वो टिकी थी, स्वतंत्रता, समानता और बंधुत्व। उसके साथ साथ हमने अपने संविधान में बाकी और देशों से भी बहुत कुछ लिया है, ठीक है, अपने संविधान में उसको पिरोहा है। तो वो कौन कौन से देश हैं जैसे यहाँ पे लिखे हैं, भारत के संविधान में विश्व के कई देशों जैसे ब्रिटेन, संयुक्त राज्य अमेरिका, कनाडा, आयरलैंड, दक्षिण अफ्रीका, फ्रांस, ऑस्ट्रेलिया, जर्मनी, जापान, रूस आदि देशों से कुछ महत्व महत्वपूर्ण भागों को लिया गया है। आपके जब एग्ज़ाम हो जाए या फिर आप अगर अभी टाइम निकाल सकते हैं, I want you to please find out कि हमने कौन कौन से देश से क्या क्या अपने संविधान में लेकर डाला है। तो आप अगर इसके आंसर ढूंढ सकते हैं तो नीचे कमेंट्स में मुझे ज़रूर बताइएगा with your name and school. Okay, I will be more than happy to receive your comments. फिर उसके बाद मैं भी रिप्लाई करूँगी आपके कमेंट्स पे if you are right और not. Okay,
Thank you for watching this video. मैं जल्दी आऊँगी न्यू वीडियो के साथ, और प्लीज़ मेरे चैनल को subscribe करें और इस वीडियो को लाइक और शेयर करें। See you next time, bye bye, take care of yourself.